रसोई घर का तवा, कभी धन की कमी नहीं होने देगा नमबर 1. खाना बनने के बाद खाली चूले पर तवा ना रखें गैस बन्द करने के बाद तवा कभी उसके उपर ना छोड़ें नमबर दो, काफी लोगों की ये आदत होती है कि शाम का खाना बनने के बाद वे तवे को धोते नहीं है, आपका ऐसा करना अन्न को अपमानित करने के समान माना जाता है, शाम का खाना बनाने के बाद तवे को हमेशा धोकर और सुखाकर ही रखना चाहिए, गंदे तवे और रखने का तरीका सही नहीं है। राहू के बुरे परकोप के कारण ऐसा होता है। रात में कभी भी तवा ऐसे ही ना रहने दे। उसे धोकर ही रखें। रात में तवा और कड़ाई कभी गंदा ना छोड़ें। 4. सुबा जब भी पहली बार तवे को गैंस पर रखें उस पर नमक डाल दें। गरम तवे पर नमक डालने से वास्तुदोश दूर होता है। नमक साधा होना चाहिए उसमें मिर्च या हल्दी ना हो। 5. तवे पर सबसे पहले जो भी रोटी बनाएं उसे गाएं या कुत्ते को दें। यह नियम बना लें। पहली रोटी जानवर के लिए ही होनी चाहिए। इससे घर में विप्ता नहीं आती। साथ ही घर की सारी नकारात्मक उर्जा समाप्थ हो जाती है। घर में सुक अधिका वास होता है। 6. घर में जब तवे का उप्योग ना हो तब उसे ऐसी जगा रखें कि वे सबकी नजर में ना आए। तवे पर बाहरी लोगों की नजर बिल्कुल भी नहीं पढ़नी चाहिए। तवे को साफ कर अंदर की और रखें। 7. तवे या कड़ाई को कभी भी उल्टा नहीं रखना चाहिए। उल्टा तवा रखने से घोर संकट और आर्थिक दिक्कत आती है। 8. तवा और कड़ाई जहां खाना बनता है उसकी ताई तरफ रखना चाहिए। 9. तवे को कभी भी गैस के उपर रखकर नहीं छोड़ना चाहिए। चूले पर काम खतम होने के बाद तवा भी हटा दें। 10. गरम तवे पर कभी भी पानी ना डालें क्योंकि इससे निकलने वाली आवाज आपके जीवन में मुश्किलों का कारण बन सकती है। 11. तवा हमेशा साफ और चमका कर रखें क्योंकि ये आपकी किस्मत का प्रतिबिम्ब होता है। तवा जितना चमकेगा किस्मत भी उतनी निकरेगी। 12. तवे या कडाई को कभी भी तीखी या नुकीली चीज से ना खुरचें। 13. तवे या कडाई को कभी भी जूठा ना करें ना ही उस पर जूठी चीज रखें।